Welcome to our channel Pharma lecture. So guys, कैसे हो आप सब? इस वीडियो में हम देखेंगे human value and professional ethics के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, साथ में सॉल्यूशंस भी, जो कि आप डिमांड कर रहे थे बहुत टाइम से। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये मिल गया है, ये जो पीडीएफ मैं यहाँ पे आपको शो कर रहा हूँ गाइस, तो ये हमारे टेलीग्राम पे अवेलेबल है, जहाँ पे आप जा करके इसको डाउनलोड कर सकते हो। और साथ ही साथ इसके साथ मैं एक और question paper आपसे डिस्कस करूँगा, जो कि गाइस आपने बोला था कि एक और question पेपर हमें चाहिए, तो वो भी मैं आपको शो करूँगा इसके बाद। तो यहाँ पे कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं कि किस टाइप से पूछा गया है और किस टाइप से आपको गाइस आंसर लिखने हैं। तो यहाँ पे देख लो गाइस, पहला question पूछा गया है what do you mean by value और human values, what is value education, why there is a need of value education, how does value education helps in fulfilling one aspirants. तो यहाँ पे एस्पायरेंट्स से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो यहाँ पे गाइस आपको देख लो किस टाइप से इसका आंसर लिखना है। तो यहाँ पे एक सैंपल यहाँ पे बताया गया है। तो यहाँ पे देख लो गाइस, कोशिश करना कि इन्होंने ये पैराग्राफ में जो आंसर लिखा है ना गाइस, आप यहाँ पे देख सकते हो ये पैराग्राफ, तो आप ये पैराग्राफ को ना फॉलो करते हुए ना इसको पॉइंट वाइज लिख देते हैं ना तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो एक पॉइंट आप यहाँ पे लिख, लिख सकते हो वैल्यू बेस्ड एजुकेशन के बारे में सबसे पहले, फिर आप यहाँ पे वैल्यू एजुकेशन, तो यहाँ से गाइस पॉइंट वाइज अगर लिखोगे ना आप, जैसे कि वन टू थ्री फोर फाइव, तो इस पॉइंट्स के आपको नंबर मिल जाएंगे, एक एक पॉइंट के हाफ हाफ नंबर मिलते हुए इजीली आपके ट्वेंटी पॉइंट्स लिख दोगे तो टेन मार्क्स ईजिली, अगर टेन मार्क्स question है तो। यहाँ पे सेकंड question पूछा गया प्रोसेस ऑफ वैल्यू एजुकेशन। वहीं पे यहाँ पे थर्ड question पूछा गया जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, what are the basic guideline for the value education. ये देख लो गाइस, बहुत ज़्यादा इस टाइप से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो देखो यहाँ पे एक प्रोफे मतलब कि एकदम अच्छे से आंसर यहाँ पे लिखा गया है। तो यहाँ पे देखो गाइस पॉइंट वाइज लिखा गया है। कोशिश करना है कि आंसर सबसे पहले आप लिखो, उसके बारे में जो पूछा गया है वैल्यू एजुकेशन पूछा है तो वैल्यू एजुकेशन के बारे में लिख दिया। उसके बाद कोशिश करना है कि सब हेडिंग डालने का, यहाँ पे सब हेडिंग इन्होंने यूज़ किया है, तो ऐसे ही आपको सब हेडिंग यूज़ करोगे ना तो मास्टर क्या करेगा कि जो भी यहाँ पे एग्जामिनर होगा चेक करने के लिए वो इतना आंसर नहीं पढ़ने वाला। और कोशिश करना है कि जो आंसर आप लिख रहे हो ना, इस आंसर्स को अपने लैंग्वेज में लिखो, अपने लैंग्वेज में एक्सप्रेस करो। ज़रूरी नहीं है कि आप यही पढ़ के चले जाओ, अरे ये तो आप अपने बारे में भी तो लिख सकते हो, अपने से मतलब कि अपने लैंग्वेज में, अपने से आ, किस टाइप से मैं इस आंसर को एक्सप्रेस कर सकता हूँ, वो ज़्यादा बेटर रहेगा। और यहाँ पे तो बस एक मैं आइडिया दे रहा हूँ आपको, इस टाइप से question बनता है तो इस टाइप से आप आंसर लिख सकते हो, बट लिखना आपको अपने लैंग्वेज में है। So what is need for value education, तो यहाँ पे वैल्यू एजुकेशन से रिलेटेड एक question तो आता ही है, कंपलसरी है। और साथ ही साथ यहाँ पे देखो गाइस, यहाँ पे value and skill complement each other, elaborate करो। फिर for success in any human endeavour both values and skills are required. Explain what do you mean by values, how do they differ from skills, or how are value and skill complementary. Explain how production skill and human value uh, are compulsory. Give two examples. तो कोशिश करना अगर आप एग्जांपल्स लिख लिख रहे हो, question में मेंशन नहीं है एग्जांपल से लिखना, बट हाँ एक आप अपने से उस क्वेश्चंस को जो भी पूछे गया उसके बारे में लिखते हुए एक एग्जांपल आप बता सकते हैं अपने डेली लाइफ से रिलेटेड, तो ज़्यादा बेटर रहेगा। डिफाइन सेल्फ एक्सप्लोशन, सो यहाँ पे natural acceptance and experiential validations, इस टाइप से गाइस यहाँ पे क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो यहाँ पे और भी क्वेश्चंस है बहुत सारे, सेल्फ एक्सप्लोरेशन और सेल्फ एक्सप्लोरेशन यहाँ पे गाइस देख सकते हो, बहुत सारे पॉइंट्स पूछे गए हैं। तो यहाँ पे देखो गाइस जो जो question रिपीट हो रहा है ना, जैसे सेल्फ एक्सप्लोरेशन बहुत ज़्यादा रिपीट हो रहा है, तो आपको ये question को टॉपिक डाल देना है और इसके बारे में अपने माइंड से इसके बारे में लिखना स्टार्ट कर देना है कि हाँ मैं इसके बारे में ये ये लिखूंगा। तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इसमें ज़्यादा टाइम आपको देना नहीं है। सबसे पहली बात हाफ एन आवर जैसे कि मैंने आपको बताया डेली देना है, जिसकी वजह से आप ये सारे क्वेश्चंस ईजिली कर पाओगे। तो यहाँ पर टोटल 58 पेजेस का है, तो मैं हाँ, ये नहीं है कि ज़्यादा टाइम का आपका वीडियो ये बनाऊँ, ऐसा नहीं है। छोटा सा वीडियो है जिसमें आपको जो जो इंपॉर्टेंट मैं बताऊँ उन सबको फॉलो करो। हारमोनी से रिलेटेड एक question most of the time आया हुआ है, तो ये आपको छोड़ना नहीं है। और यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, और एक तो गाइस सेल्फ के बारे में बहुत क्वेश्चंस पूछा जाता है, एक सुख और सुविधा के बारे में। तो यहाँ पे गाइस यूनिट आपको दिया हुआ है, यूनिट के अकॉर्डिंग आपको पढ़ लेना है तो ज़्यादा बेटर रहेगा मेरे अकॉर्डिंग अगर आप ये पीडीएफ पढ़ लेते हो। Not all, मतलब कि यहाँ पे क्वेश्चंस पढ़ लो और कुछ पॉइंट्स यहाँ पे देख लो कि अच्छा हाँ मुझे इन इन पॉइंट्स के बारे में लिखना है, तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और एक question paper भी आपको मैं शो कर देता हूँ जैसा कि मैंने आपको बोला, तो वो भी दिखा दूँ। तो जैसा कि मैंने आपको बोला एक question paper भी आपको दिखाना था, तो ये रहा वो question paper. तो यहाँ से आप देख लो गाइस, ह्यूमन एस्पिरेशन से रिलेटेड यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछा गया है, ह्यूमन रिलेशनशिप जस्टिस के बारे में पूछा गया है, जस्टिस एंड ह्यूमन रिलेशनशिप। तो इस टाइप से क्वेश्चंस और हैप्पीनेस और prosperity, self regulation in nature, so बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ऐसा नहीं होगा कि आपको कुछ आता ही नहीं होगा, आप क्वेश्चन उठाओगे, question paper देखोगे, वैसे ही आपको लगेगा कि अच्छा मेरे को इस question paper में 50% तो मतलब कि ऐसे आपने बिना पढ़े ही आपको बोलोगे कि हाँ ये मेरे को तो आता है, इन सब के बारे में तो मैं लिख सकता हूँ। और 50% जो कि अगर आपने थोड़ा बहुत भी इन पीडीएफ्स को देखा होगा ना, तो आप रियली बोलोगे कि हाँ इन पीडीएफ से ही क्वेश्चंस जो है मोस्ट ऑफ द बने हुए हैं। लाइक इस टाइप से मेरे को आंसर्स लिखना है जैसे कि मैंने यहाँ पे देखा था। तो पैराग्राफ नहीं फॉलो करना है, पॉइंट वाइज फॉलो करना है। और guys good luck for your exams, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.